नमस्कार दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में तो दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं बेश्ट बेंगाल के हावडा जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजेगा और अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी वीडियो देखने के लिए नीचे दिये हुए रेट कलर की बटन को दबा कर हमारे चनल को सब्सक्राइब जरू कर दिजेगा और दोस्तों अगर आप अपने जिला के बारे में जानना चाहते हैं तो नीचे कोमेंट करकर जरूर बताएगा तो हावडा जिला यह जिला भारत देश के पच्छिम बंगाल राज में इस्तित पच्छिम बंगाल के 23 जिलो में से एक हावडा जिला के नाम से जाना जाता है यह जिला भारत देश के उत्तरपूर दिशा की ओर बसा हुआ है जिस वज़ा से इस जिले की सीमा बेश्ट बंगाल के बड़े बड़े जिलों से मिलती है इस जिले का हेट कॉर्टर ओपिस हावडा सहर में मौजूद है और हावडा जिला प्रेशिडेंसी मंडल के अंतरगत आता है हावडा जिला के पडोसी जिले का नाम पूर्वी मेदीनी पूर जिला, पच्मी मेदीनी पूर जिला, कोलकता जिला, साउथ 24 परगना जिला वह हुगली जिला है च्यत्रफल की बात करे तो हावडा जिले का कुल च्यत्रफल 1468 वर्ग किलो मीटर में फैला हुआ है और आबादी की बात करे तो वर्ष 2011 के जन्गर्ना की अनुसार इस जिले की कुल आबादी 10,72,226 है इस जिले का ओसत लिंगन पात 904 के करीब है यानि की यहाँ पर 1000 पुरूस पर 904 महिला है हावडा जिले के मुख नदी का नाम हुगली नदी वा दामोदर नदी है हुगली नदी के किनारे पर बसा यह जिला बेश्ट बंगाल की रवधाने कोलकता से महज 15 किलोमीटर तथा देश की राधाने दिल्ली से लगभग 1512 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है सडक रास्ते की बात करें तो हावडा जिला सडक के माध्यम से बेश्ट बंगौल के बड़े-बड़े सारों के साथ अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है इस जिला के माध्यम से नेशनल हाईवे संख्या 15 गुजरती है जो आगे चलकर बेश्ट बंगॉल के बड़े बड़े सहरों के साथ अच्छी तरह से जूरती है इस जिला बस के माध्यम से भी पड़ोसी जिला और जिला के छोटे बड़े गावों तक भी बस सेवा मुईया परदान कराता है रेल्बे स्टेशन की बात करें तो हावडा जक्सन यहां का मुख रेल्बे स्टेशन है जो की बहुती बड़ा रेल्बे स्टेशन है और भारत में कमाई करने वाले रेल्बे स्टेशनों में से बड़ा रेल्बे स्टेशन हावडा जक्सन है इस जक्सन में 13 नहीं 23 पटरिया सामिल है और 25 प्लेटफर्म और 23 पटरिया सामिल है इस रेल्बे जक्सन का कोड ह्व है और इस किया स्थापना अन्निस्षो चवण में किया गया था जो कि तभी इसको इलक्ट्रिफाई कर दिया गया था हावडा जक्सन नौर्थ इस्टन सेंटर रेल्बे जोन के हावडा और खड़कपूर डिविजन के अंतरगत आता है सिच्छा की बात करें तो हावडा जिला सिच्छा में बहुत अच्छा तो नहीं है लेकिन फिर भी इस जिले में कई ऐसे छोटे बड़े स्कूलवा कॉलेज हैं जिसके माध्यम से यहां के बच्चे अच्छी तरह से सिच्छा प्राप्त कर सकते हैं इस जिले के कुछ महत्वपूर्ण स्कूलवा कॉलेज के नाम इस परकार हैं महेश भटनाचार होमियोपैथिक मेडिकल कॉलेज एंड होस्पीटल हावडा राम सदे कॉलेज यह सभी और हजाद हिंद फोज इसमिर्थी महाविद्धाल हावडा यह सभी इसी जिला में इंजिनियरिंग यह सभी इसी जिला में मौजूद हैं जो आसपास के बच्चों को अच्छी तरह से सिच्छा मोईया परदान कराते हैं तूरिस अस्तलों की बात कर तो यह जिला खुशूर्ती के खजानों से पुरी तरह से भरा हुआ है दोस्तों हावडा जिले की बारे मे आपकी क्यार राय है हमें नीचे कॉमेंट करकर जरू बाताएगा और वीडियो पुरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद